मुख्यमंत्री शिवराज जी कह रहे हैं कि 18-18 घंटे बैठूंगा मैं मीटिंगों में, जो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट हो रही है इंदौर में और जो प्रवासी भारतीय सम्मेलन हो रहा है, भाषणों से टाई अप नहीं होते, वो खुद कह रहे हैं। और सुनिए सबसे बड़ी बात, जो बजट आएगा मध्य प्रदेश में 2023-24 का, उसमें जनता से सुझाव मांग रहे हैं मुख्यमंत्री जी। अब इसमें आश्चर्य की बात देखिए कि जनता से सुझाव मांग रहे हैं, मतलब मध्य प्रदेश की जनता जो महंगाई से परेशान है, बेरोजगार बेरोजगारी से परेशान है, चिल्ला चिल्ला कर हजार बार कह चुके हैं बेरोजगार कि हमें इक्यावन हजार पद दिए जाएं, हमें भर्तियां चारों साल निकाली जाएं, चुनाव के समय नहीं निकाली जाएं, MP पीएससी की जो भर्तियां हैं वो समय पर हो जाएं, कोर्ट केस में लटकी हुई हैं। तो जब जनता से सलाह ले ही रहे हो बजट को लेकर के, तो जनता तो चीख चीख करके कह रही है, उस समय जनता की आवाज़ क्यों नहीं सुन रहे हैं आप? और ये बजट अगर याद होगा तो पहले भी सुझाव मांगे गए थे, लेकिन ऐसी ऐसी बातें निकाली गई थी कि पता ही नहीं था वो सुझाव दिए किसने थे। क्या इसमें ही सार्वजनिक होगा कि कौन सी जनता ने सुझाव दिए हैं, किससे आपने सुझाव मांगा है? जो जनता सुझाव दे रही है उस पर तो आप विचार नहीं कर रहे, है ना। जनता खुद कह रही है, बेरोजगार युवा खुद कह रहा है कि हमें रोजगार दीजिए, वो आप देने को तैयार नहीं है, समय पर भर्तियां करवाने को तैयार नहीं है, लेकिन अखबारों में चाहिए, फोटो चाहिए, फोटो में दिखाने के लिए तो दिखाना पड़ेगा कि हाँ देखो हम जनता से सुझाव मांग रहे हैं और जनता के अनुसार सब काम चल रहे हैं, है ना। ये जनता ही कह रही होगी कि व्यापम कांड करवाने हैं, ये लड़के ही कह रहे होंगे कि MP टेट में घोटाला हो, ये लड़के ही कह रहे होंगे कि परीक्षा के पेपर आउट हो जाए फिर किसी को सजा नहीं हो। जो जनता कह रही है उस पर विचार नहीं है। अब सुनिए ग्लोबल इन्वेस्टर समिट, है ना, और जो प्रवासी भारतीय सम्मेलन हो रहा है उसको लेकर के मुख्यमंत्री शिवराज जी कह रहे हैं कि 18-18 घंटे जो मैं बैठूंगा मीटिंग में, वन टू वन करूंगा और लगभग 300-400 जो भी कंपनियां हैं उनसे वो बात करेंगे। अब 18 घंटे से भी डर लगने लगा है, क्योंकि मोदी जी भी 18 घंटे मेहनत करते थे। अब उसके परिणाम जब सामने आ रहे हैं तो 18 जो शब्द है उससे एक मिनट भी वो कम नहीं करेंगे मुख्यमंत्री जी। 18 घंटे मतलब 18, 17 घंटे भी नहीं होगा कि 17 घंटे काम कर लें, 18 से ज़्यादा ही हो जाएगा। लेकिन उन 18 घंटों की मेहनत का परिणाम क्या देश देख रहा है, मध्य प्रदेश देख रहा है? बेरोजगार युवा परेशान है, जनता महंगाई से त्रस्त है, तो वो 18 घंटे मेहनत हो किसके लिए रही है? क्या उद्योगपतियों के लिए हो रही है? ऐसे ही लग रहा है वो तो कि 18 घंटे की मेहनत उद्योगपतियों के लिए हो रही होगी, है ना। मोदी जी भी 18 घंटे कर रहे हैं, लेकिन ना तो वो पेट्रोल पहले से कम करवा पाए, न सिलेंडर कम करवा पाए, न रोजगार 2 करोड़ दे, दे पाए। तो 18 घंटे की मेहनत फिर किसके लिए हुई? अंबानी अडानी के लिए हुई होगी, जनता के लिए तो हुई नहीं, क्योंकि जनता को तो राहत किसी भी तरह से नहीं है। अगर महंगाई बढ़ी है तो यहाँ तो ये होता कि सब तनख्वाह भी बढ़वा दी, जिसको 20,000 मिल रहे थे उसको 40,000 मिल रहे हैं, जिसको 40 मिल रहे थे उसको 80,000 मिल रहे हैं। ऐसा है क्या किसी के साथ मिल रहे हैं क्या 80,000? वो नहीं होगा, वो कोरोना काल में और कम हो गई। तो जो 18 घंटे की मेहनत और ये जनता के सुझाव, ये सब क्या है? चोचलेबाजी नहीं है तो क्या है? ये केवल अखबारों की चोचलेबाजी है। भाई इनको तो पैसा मिलेगा, अखबारों को तो छापने का छाप दिया, लेकिन उसके पीछे की सत्यता क्या है? वो तो ऐड के नाम पर छप गई सरकार की योजना है, लेकिन वास्तव में जनता को कितना लाभ हो रहा है जमीनी स्तर पर, ये दिख रहा है। अगर लाभ हो रहा होता तो मध्य प्रदेश का बेरोजगार युवा सड़कों पर नहीं होता, देश का युवा सड़कों पर नहीं होता, देश का किसान की आय दुगनी हो गई होती अगर 18 घंटे की मेहनत ये बिल्कुल तल्लीनता और हृदय से की गई होती। तो हमें तो ऐसा लग रहा है कि हृदय से नहीं हो रही है, ये केवल एडवर्टाइजमेंट का एक तरीका है कि ऐड करो। आजकल हर कुछ ऐड का जमाना चल रहा है, आप किसी भी जगह में चले जाओ, कोचिंग पे तो ऐड, अस्पताल का तो ऐड, है ना, खाने पीने का तो ऐड, तो सब ऐड की दुनिया है, मतलब एक वर्चुअल दुनिया, जैसे कहते हैं ना कि मुख्यमंत्री जी आज वर्चुअल उद्घाटन करेंगे, तो ये सब वर्चुअल चल रहा है, जमीनी स्तर पर कुछ भी नहीं है। अगर जमीनी स्तर पर होता तो मध्य प्रदेश अमेरिका के बराबर हो चुका होता, जो मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि अमेरिका से तुलना करते हैं, हो चुका होता, लेकिन हुआ ही नहीं है।